Hello everyone, myself Sonesh Thakkar, welcome everybody at Nand classes. मित्रों टेंथ स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स की सीरीज में आज हमारा थर्ड चैप्टर का एटीन्थ पीरियड है। अगर आपको इससे पहले के पीरियड्स अटेंड करना बाकी है तो आप अटेंड कर लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए, फिर यहाँ से आगे कंटिन्यू कीजिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो और यहाँ से ऑनवर्ड्स आप बहुत ही स्ट्रांगली कनेक्ट कर पाओगे। क्लियर? चलिए तो आज स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 3.2 का question number seven which is last example of the exercise 3.2। चलिए दोस्तों, सबसे पहले क्वेश्चन को बहुत ही बारीकी से समझेंगे कि हमें पूछा क्या है और करना क्या है। क्लियर? चलिए पढ़ते हैं। ड्रॉ द ग्राफ्स, रिपीट करता हूं मैं, draw the graphs of the equations x minus y plus one is equal to zero and three x plus two y minus twelve is equal to zero. यानी ये जो दो इक्वेशन है उसके ऊपर से हमें ग्राफ ड्रॉ करना है। फिर क्या बोला है, determine the coordinates of the vertices of the triangle formed by these lines and x-axis and shade the triangular region. तो दोस्तों ये एंटायर क्वेश्चन हमें ऐसा कहना चाहता है कि आपको दो इक्वेशन दी है, वो दो इक्वेशन के ऊपर से y को मेन ऑब्जेक्ट बना के, टेबल बना के, कार्टेशियन सिस्टम में पॉइंट्स का मार्किंग करके आप ग्राफ ड्रॉ कीजिए। ग्राफ ड्रॉ करने के बाद आपको जब ग्राफ ग्राफ कंप्लीट हो जाएगा तो एक ट्रायंगुलर रीजन मिलेगा। वो जो ट्रायंगुलर रीजन मिलेगा वो कैसे मिलेगा, मान लीजिए एक लाइन है, ये दूसरी लाइन है, तो दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ हमारा एक्स एक्सिस, फिर से ये एक लाइन है, ये दूसरी लाइन है और ये क्या हुआ हमारा एक्स एक्सिस, तो हुआ ट्रायंगल। देखो यहाँ पे बोला है कि by these lines and x axis, तो मान लीजिए ये हमारी लाइन वन है, ये हमारी लाइन टू है और ये हमारा एक्स एक्सिस है। तो दोस्तों ये पूरा क्या फॉर्म हो गया, ट्रायंगल। तो ट्रायंगल की जो वर्टाइसेस होती है उसके कोऑर्डिनेट्स हमें बताने हैं और ये जो ट्रायंगल फॉर्म हुआ उसको हमें शेडेड करना है, पर्टिकुलर किसी भी प्रकार की लाइन से उसका शेडिंग करना है। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। वेरी फर्स्ट हमारे पास इक्वेशन क्या है, x minus y, x minus y plus one is equal to zero. तो दोस्तों अभी अल्टीमेटली हमें क्या चाहिए, किसी भी इक्वेशन के ऊपर से ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहले हमें y को मेन ऑब्जेक्ट डेवलप करना पड़ता है। ये हम काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं। तो क्या होगा, ये y कैसा है दोस्तों, minus negative is equal to के सामने जाएगा तो कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। तो यहाँ पे हो जाएगा ये x plus one is equal to y. अभी आपको तो पता ही है कि मैथमेटिक्स में a is equal to b हो तो डेफिनेटली उसको b is equal to a लिख सकते हैं। तो we can definitely write y is equal to x plus one. तो दोस्तों ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर वन, ये हो गया हमारा equation number one, that is y is equal to x plus one. ठीक है, चलिए ये हो गया हमारा equation number one, y is equal to x plus one. दोस्तों अभी जो सेकंड इक्वेशन है वो सेकंड इक्वेशन हमारे पास ऐसा है, कि three x plus two y minus twelve is equal to zero. Clear दोस्तों, ये हमारा सेकंड इक्वेशन है, इसमें भी हमें y को ही मेन ऑब्जेक्ट डेवलप करना है। तो क्या करेंगे दोस्तों, देखो ये टू वाई इसकी जगह पर वैसे का वैसा ही रहेगा, ये ट्वेल्व जो नेगेटिव है वो इज इक्वल टू के सामने शिफ्ट हो जाएगा, तो दोस्तों कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। लिख दिया पॉजिटिव ट्वेल्व। अभी ये थ्री एक्स यहाँ पर कैसा है, पॉजिटिव, इज इक्वल टू के सामने जाएगा तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव। तो डेफिनेटली क्या लिखेंगे, ट्वेल्व माइनस थ्री एक्स। अभी ultimately we required what, y को मेन ऑब्जेक्ट डेवलप करना है, तो उसके साथ जो टू मल्टीप्लीकेशन में है वो इज इक्वल टू के सामने जाएगा। तो दोस्तों जब भी, भी कोई टर्म मल्टीप्लीकेशन में होती है और इज इक्वल टू के सामने जाती है तो कहाँ पे जाएगी, डेफिनेटली डिनोमिनेटर में जाएगी। तो यहाँ पे लिखेंगे y is equal to, y is equal to twelve minus three x divided by two. तो ये दोस्तों y हमारा मेन ऑब्जेक्ट डेवलप हो गया, इसे बोल देंगे equation number two. Clear everyone? अभी क्या करेंगे दोस्तों, equation one y main object ready, equation two y main object ready. अभी क्या होगा दोस्तों, for different values of x, for different values of x we get different values of y। तो इक्वेशन वन के ऊपर से टेबल बनाएंगे और फिर इक्वेशन टू के ऊपर से टेबल बनाएंगे। क्लियर एवरीवन? तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम टेबल बनाना। दोस्तों ग्राफ ड्रॉ करने के लिए हमारे पास दो इक्वेशन है। The very first equation we have that is y is equal to x plus one. अभी क्या करेंगे दोस्तों, for different values of x we get different values of y। ठीक है, चलिए ढूंढते हैं। If we put x is equal to minus one तो क्या हो जाएगा दोस्तों, minus one plus one zero. So when x is equal to minus one we get y is equal to zero. When we select x is equal to zero तो जीरो प्लस वन क्या मिलेगा दोस्तों हमें, y is equal to one. तो डेफिनेटली यहाँ पर मिला हमें y is equal to one. Now when we select x is equal to two तो टू प्लस वन क्या हो जाएगा दोस्तों, थ्री। तो definitely y is equal to मिला हमें थ्री। तो ये फर्स्ट इक्वेशन के ऊपर से ये पहला हमारा टेबल रेडी हो गया। चलिए अभी सेकंड इक्वेशन की ओर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों हमारी सेकंड इक्वेशन है y is equal to twelve minus three x whole divided by two. अभी क्या होगा, for different values of x we get different values of y। तो when we select x is equal to zero तो थ्री इंटू जीरो क्या हो जाएगा, zero. So twelve minus zero twelve, twelve divided by two, definitely हमें मिलेगा y is equal to six. Now when we select x is equal to two तो थ्री टू ज़ा क्या हो जाएगा, सिक्स। तो ट्वेल्व माइनस सिक्स क्या रहेगा दोस्तों, six. Six divided by two definitely हमें मिल गया three. Now when we select x is equal to four तो थ्री फोर ज़ा क्या हो जाएगा, ट्वेल्व। ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व क्या हो जाएगा, zero. So definitely zero upon anything is zero. Clear everyone? तो यहाँ हमारा इक्वेशन वन के ऊपर से भी टेबल रेडी हो गया और इक्वेशन टू के ऊपर से भी टेबल रेडी हो गया। क्लियर एवरीवन? तो दोनों टेबल रेडी है। अभी दोनों टेबल में हमें जो पॉइंट्स मिले उसका मार्किंग करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Very first, when x is equal to minus one, y is equal to zero. देखिए यहाँ पर है x is equal to minus one और डेफिनेटली x axis पे y कोऑर्डिनेट ऑलवेज जीरो ही रहता है, तो ये मिला हमें minus one comma zero.
When x is equal to 0, y is equal to 1, ये रहा हमारा point. When x is equal to 0, y is equal to 1, so that represents 0 1. फिर 2 3, when x is equal to 2, y is equal to 3, when x is equal to 2, y is equal to 3. Clear everyone? So here it is 2 3. चलो तो ये पहला टेबल हमारा कवर हो गया, मार्किंग हो गया। अभी ये कौन से कौन से पॉइंट मिले हमें, ये 1 2 एंड 3, तो उसको क्या किया हमने एक लाइन से कनेक्ट कर दिया। क्लियर एवरीवन? चलिए अभी सेकंड टेबल के पॉइंट्स देखेंगे। क्या है सेकंड टेबल के points? When x is equal to 0, y is equal to 6, when x is equal to 0, y is equal to 6. Clear everyone? तो लिखा हमने यहाँ पे 0 6. ओके, आगे बढ़ते हैं 2 3, it is already mention 2 3 4 0, when x is equal to 4, y is equal to 0, definitely x axis पे ही आएगा। When x is equal to 4, y is equal to 0, तो यहाँ पे लिख दिया हमने 4 0। अभी दोस्तों ग्राफ को आप ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए। हमें एग्जाम्पल में क्या बोला था कि दो लाइन और एक्स एक्सिस से एक ट्रायंगल जनरेट होगा। क्या आपको ट्रायंगल दिख रहा है? देखिए ये हमारी लाइन 1, ये हमारी लाइन 2 और ये है हमारी एक्स एक्सिस। तो एक परफेक्ट ट्रायंगल जनरेट हुआ है। देखिए अभी अल्टीमेटली क्वेश्चन क्या था, क्या हमें फाइंड करना था? ऐसा बोला था कि determine the coordinates of the vertices of a triangle. मतलब दोस्तों ये हमारा ट्रायंगल हुआ एबीसी, उसकी वर्टाइसेस हुई ए बी एंड सी, उसके कोऑर्डिनेट्स बताने हैं, मतलब वो पॉइंट क्या है, वो वैल्यूज क्या है, वो हमें बताना है। तो फाइनली आंसर के फॉर्म में यहाँ मेरे पास जगह थोड़ी कम है, आप नोट और पेन रेडी रखिए, मैं आपको आंसर लिखवाता हूँ। तो आपको अल्टीमेटली लिखना है कि कोऑर्डिनेट्स रेडी, रेडी रहिएगा, मैं अभी लिखा रहा हूँ। तो अल्टीमेटली आपको ऐसा लिखना है कि coordinates of vertices of triangle ABC are A 2 3, B minus one zero and C 4 0. Clear everyone? तो ये हुआ हमारा फाइनल कंक्लूसिव आंसर। ओके, तो दोस्तों इसी के साथ एक्सरसाइज 3.2 का हमारा जो सेवन्थ और लास्ट एग्जाम्पल था वो कंप्लीट हुआ। अभी हमारा जो नेक्स्ट वीडियो आएगा, नेक्स्ट पीरियड आएगा, उसमें हम एक नई मेथड पढ़ेंगे जिसका नाम है सब्स्टिट्यूशन मेथड। दोस्तों उस मेथड में ग्राफ नहीं है, मुझे पता है आप लोगों को ग्राफ ड्रॉ करना बहुत अच्छा लगता है, आप डेफिनेटली ग्राफ को मिस करने वाले हो, लेकिन अभी जो आगे मेथड आएगी that is method of substitution, उसमें हमें ग्राफ ड्रॉ नहीं करना है। लेकिन आगे चल के कुछ मेथड्स ऐसी आएगी जिसमें कहीं ना कहीं कभी-कभी हमें ग्राफ ड्रॉ करना मिलेगा, चांस मिलेगा हमें ग्राफ ड्रॉ करने के लिए। क्लियर एवरीवन? ठीक है, तो यहाँ तक हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। Thank you.